प्ले में अच्छी तेजी है, लेकिन इसके अलावा भी मिड कैप में बजिंग मोमेंटम जो है हम देख रहे हैं Max Financial Services, Escorts, Kubota जैसे स्टॉक्स में। नीरव, कोई स्टॉक पिक करना चाहेंगे इन दोनों में से, क्योंकि मिड कैप में टॉप परफॉर्मिंग एक्शन यहाँ पर करीब नौ परसेंट की तेजी एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा में और मैक्स फाइनेंशियल भी अच्छी मजबूती के बीच ही इस वक्त तीन साढ़े तीन परसेंट की बढ़त पर ट्रेड कर रहा है।
या मानसी, बहुत बढ़िया स्टॉक्स बताए आपने, इनफैक्ट दोनों ही बहुत स्ट्रांग है। एस्कॉर्ट्स क्योंकि you know ऑलरेडी इतना चल चुका है, I would say कि you know possibility है कि M F S L Max Financials ज़्यादा you know aggressively चले और एस्कॉर्ट्स uh, एक रेजिस्टेंस के पास भी आ रहा है uh, जो कि 21 25 का है। एक बार वो क्रॉस कर ले उसके बाद डेफिनेटली you know थोड़ी बहुत और मोमेंटम आएगी। तो यहाँ पे मेरा पिक रहेगा मैक्स फाइनेंशियल्स, बहुत बढ़िया पैटर्न है, एक ब्रेकआउट आया है डाउनवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन का और वो आया है करीब करीब 825 पे। आई बिलीव ये स्टॉक अब यहाँ से एटलीस्ट 950, 1000 तक ज़रूर जा सकता है। तो ये ये स्टॉक आप ज़रूर खरीद सकते हैं। आज के दिन में वॉल्यूम भी बहुत बढ़िया है, तो डेफिनेट बाय फ्रॉम here.
हम्म तो चलिए दोनों स्टॉक्स में आगे और ज्यादा ट्रैक्शन बिल्टअप होता हुआ दिख सकता है, इसी के चलते करंट लेवल्स पर भी मजबूती जो है वो कायम रहेगी। लेकिन इस बीच आइए बीएसई में कौन से स्टॉक्स हैं जहां पर एक्शन नजर आ रहा है वो एक बार आपके टीवी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। बीएसई इंडेक्स की अगर बात करें, पर्टिकुलरली आईटी इंडेक्स को एक बार वॉच आउट कीजिए और यहाँ पर हम देख रहे हैं आ, कुछ हद तक मजबूती जो है सिग्निटी टेक्नोलॉजीज के स्टॉक में करीब दो परसेंट की तेजी यहाँ पर नजर आ रही है। बीएसई के पीएसयू इंडेक्स पर एक बार फोकस करते हैं। बीएसई पीएसयू स्पेस में जो स्टॉक्स हैं जहां पर हम तेजी देख रहे हैं तो बैंक ऑफ बड़ौदा का स्टॉक देखें करीब चार सवा चार परसेंट की बढ़त के साथ ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ। Punjab National Bank, Canara Bank, Bank of India, इन तमाम स्टॉक्स में अच्छी मजबूती। डिफेंस प्लेस पर एक बार नजर डालते हैं। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड करीब दो परसेंट की मजबूती के साथ ये स्टॉक अच्छी तेजी पर ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। पावर स्पेस अभी हम डिस्कस भी कर रहे थे, फोकस में है। बीएसई पावर इंडेक्स पर एक बार नजर डालते हैं और इन स्टॉक्स की लिस्ट में एक तो पीटीसी, Adani Green जैसे स्टॉक्स, पावर ग्रिड में अच्छी मजबूती के बीच कामकाज इस वक्त नजर आ रहा है। सेंसेक्स अगर आप देखेंगे 59,158 के लेवल्स पर करीब 322 अंकों की बढ़त के साथ इस वक्त ट्रेड करता हुआ। तो क्लियरली निफ्टी के मुकाबले बैंक निफ्टी में आउट परफॉर्मेंस और बैंक निफ्टी के मुकाबले अगर आप देखेंगे सेंसेक्स में इस वक्त परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी नजर आ रही है। आइए कुछ खबरें हैं जो कि मिड कैप स्पेस में हैं उन पर नजर डाल रहे हैं। दो स्टॉक्स हैं जो कि खबरों के दम पर फोकस में हैं, एक तो इंडोको रेमेडीज और दूसरा पीएसपी प्रोजेक्ट्स। इंडोको रेमेडीज 12 से 16 सितंबर के बीच यूएसएफडीए की जांच होती हुई दिखी और इस यूएसएफडीए की ओर से आ, कंपनी को कोई आपत्ति या कोई ऑब्जर्वेशंस नहीं मिले हैं, विच इज अ पॉजिटिव. और इसके अलावा पीएसपी प्रोजेक्ट्स ऑर्डर विन के चलते ये फोकस में है। कंपनी को एक सौ सड़सठ करोड़ का एक ऑर्डर मिला है। इंडस्ट्रियल प्रीकास्ट रेजिडेंशियल सेगमेंट के लिए कंपनी ने ऑर्डर जीता है, जिसके चलते पीएसपी प्रोजेक्ट्स भी फोकस में है। बाजार की गिरावट में स्टॉक्स इस वक्त तो परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन न्यूज फ्लोज जरूर हैं जिसके चलते इन पर आपको पॉजिटिव नजर रखनी चाहिए।